अंबाला में काफी दिनों से स्नैचिंग की वारदातें लगातार बढ़ती जा रही थी। अब अंबाला पुलिस ने लूटपाट करने वाले एक गैंग को अपनी गिरफ्त में ले लिया है, जिससे अंबाला में होने वाले कई लूटपाट के मामले सुलझ गए हैं। गैंग में शामिल तीन आरोपी रविंदर, सतनाम और देवेंद्र को गिरफ्तार किया गया है। ये तीनों हथियार दिखाकर लोगों से लूटपाट करते थे। लूटपाट करने के पीछे का मकसद एकमात्र नशा था। पुलिस ने इनसे आठ मोबाइल और एक बाइक व दो चाकू बरामद किए हैं। इन्हें रिमांड पर लेकर पुलिस पूछताछ कर रही है।
अंबाला पुलिस द्वारा एक लूटपाट के एक गैंग पकड़ा गया जो काफ़ी टाइम से इस इलाके के अंदर सक्रिय था। और इस गैंग द्वारा अंबाला ज़िले के अंदर और इस हमारे पड़ोसी ज़िले पटियाला के अंदर लगभग आधा दर्जन से ज़्यादा वारदातों को अंजाम दिया गया। इसमें मुख्य तौर पे हमारे क्षेत्र के अंदर, पंजोखड़ा पुलिस स्टेशन के अंदर एक 11 अक्टूबर को 2022 को एक लूट की घटना को अंजाम दिया गया था, जिसमें एक व्यक्ति के गर्दन पे चाकू रख के उससे उसका मोबाइल और उसका मोटरसाइकिल लूटा गया था, जिसके ऊपर मुकदमा नंबर 211 धारा तीन सौ बानवे आईपीसी पुलिस स्टेशन पंजोखड़ा में दर्ज हुआ था। ये जो आरोपी हैं, ये घटना को अंजाम इन्हीं द्वारा दिया गया था। इसके अलावा जो इस गैंग द्वारा हमारे एरिया के अंदर दो अन्य लूटपाट की घटनाओं का अंजाम दिया गया था, जिसमें बलदेव नगर के अंदर इन्होंने 109 नंबर एफआईआर 20 फरवरी 2022 को जो कि दर्ज है, जिसमें एक मोबाइल को स्नैच किया गया था, वो भी इसी गैंग द्वारा किया गया था। इसके अलावा सदर अम्बाला क्षेत्र के अंदर एक दारू के ठेके के ऊपर चार दिसंबर 2021 को कैश और दारू की कुछ पेटियाँ लूटी गई थी, जिसमें ये गैंग संलग्न था। इसके अलावा इनके द्वारा पटियाला के अंदर मोबाइल फ़ोन की काफ़ी घटनाओं की इनकी संलिप्तता पाई गई है और इन्होंने हमारे को टोटल आठ मोबाइल फ़ोन्स, एक मोटरसाइकिल और जो मोटरसाइकिल की जो इन्होंने प्लेट्स उतार रखी थी वो हमने इनसे रिकवर की हैं। इनको कल हमने अरेस्ट करके हमने अदालत में पेश किया था और इनको हमने 26 फरवरी तक ये हमारे पास चार दिन के पुलिस रिमांड पे हैं और आगे भी हम कोशिश करेंगे इनकी अच्छी तरह से इंटरोगेशन हो ताकि और भी जो लूटपाट की घटनाएँ इन्होंने अंजाम दे रखी हों उनका भी खुलासा किया जा सके।
सर प्रोफाइल क्या था इनका?
इसमें जो आरोपी हैं उनकी डिटेल्स इस प्रकार से हैं। इसमें तीन इस गैंग के आरोपी पकड़े गैंग के आरोपी पकड़े गए हैं। पहला आरोपी रविंदर उर्फ रवि है। ये राजपुरा के अंदर आर के खालसा स्कूल के पास जग्गी कॉलोनी पड़ती है पटियाला की, वहाँ का रहने वाला है। सतनाम उर्फ सत्ता जो है ये भी राजपुरा में गांव नीलपुर का रहने वाला है। और तीसरा आरोपी दविंदर उर्फ काका जो है ये थाना गन्नौर जिला पटियाले का रहने वाला है। इसमें जो रविंदर है ये एक टैटू मेकिंग का काम करता है और जो आरोपी सतनाम है वो एक जिम ट्रेनर का काम करता है। और ये सारे आरोपी जो हैं ये नशे के आदी हैं और अपनी नशे की रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए इन्होंने इन वारदातों को अंजाम दिया। इसमें जो सतनाम है उसके ऊपर, सत्ते के ऊपर पहले भी लड़ाई झगड़े का केस दर्ज है और जो दविंदर है उसके ऊपर छेड़खानी का केस पहले भी दर्ज है।
सर क्या कुछ रिकवर हुआ उनके पास?
इसमें जो हमारे पंजोखड़ा वाली वारदात में जो मोबाइल फ़ोन और जो मोटरसाइकिल गया था हमने वो रिकवर किया और जो हमारा बलदेव नगर के अंदर इन्होंने मोबाइल स्नैच किया था वो भी रिकवर हुआ। और इसके अलावा हमने छः और मोबाइल फ़ोन्स जो इन्होंने पटियाला के अंदर अलग अलग वारदातों के अंदर इन्होंने स्नैच किए थे वो हमने रिकवर किए हैं।
ऐसी ही खबरों के लिए आप देखते रहें Ambala Breaking News. हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर हमारा पेज फॉलो करें और अपने मोबाइल के प्ले स्टोर से हमारी app Ambala breaking news download करें।